मोदी के शपत ग्रहन समारोह से पहले ही राहुल गांधी ने खोल दिया इलेक्शन वाला घोटाला राहुल गांधी ने अपने एक्स हैंडल पर वीडियो शेयर करते हुए मोदी पर लगाए गंभीर आरोप देखें न्यूज एन न्यूज की ये खास रिपोर्ट पहली बार हमने नोट किया कि चुनाओ के समय प्रधान मंत्री ने, होम मिनिस्टर ने और फाइनांस मिनिस्टर ने स्टॉक मार्केट पर टिपनी दी प्रधान मंत्री ने दो तीन बार, चार बार देश को कहा कि स्टॉक मार्केट टेजी से आगे बढ़ने जा रही है होम मिनिस्टर ने सीधा कहा कि चार जून को स्टॉक मार्केट आसमान में जाएगी, लोगों को खरीदना चाहिए और यही मैसेज फाइनांस मिनिस्टर ने दिया फर्स ये, आज थोड़ा हम तो ये, ये क्रोनोलिजी है अमिच्छा कहते हैं, बाइ शेर्स बिफॉर फॉर्ट जून उननिस में नरेंदर मोदी जी कहते हैं, स्टॉक मार्केट विल ब्रेक रेकॉर्ड और जून फॉर्ट फिर अठाइस में को रिपीट करते हैं, फर्स जून, मीडिया जूटे एग्जिट पोल रिलीज करती हैं, बीजेपी का ओफिशल जो इंटर्नल सर्वे था, वो उनको 220 सीट दे रहा था, तो ये इन्फरमेशन बीजेपी की लीडर्स के पास था, इंटेलिजेंस एजन्सीज ने 200 और 220 के बीच में सरकार को बताया था कि उनकी सीट आ रही हैं, थर्ड जून को स्टॉक मार्केट सारे रेकॉर्ड तोड़ देता है, और चार जून को खटाक से स्टॉक मार्केट अंडरग्राउंड चला जाता है, अगला स्लाइड दिखाई ज़रा, ये देखिए, 31st में, मैसिव, स्टॉक अक्टिविटी, मौर देन डबल, वाट वस देर अन 30th, मौर देन डबल, वाट वस देर अन 29th, 28th, ये अनॉमली देखिए, ये कौन लोग है, ये वो लोग है, जो जानते हैं, कि कोई न कोई घपला हो रहा है, हजानों करोड रुपए, यहाँ पे इन्वेस्ट हुए है, फॉरण इन्वेस्टर्स ने इन्वेस्ट किये हैं, और उसके बाद, 30 लाख करोड रुपए का लॉस होता है, किसका लॉस होता है, रीटेल इन्वेस्टर्स का लॉस होता है, तो ये जो आप देख रहे हैं, हिंदुस्तान की स्टॉक मार्किट की हिस्ट्री का सबसे बड़ा स्कैम है, देश और दुनिया की ताज़ातरीन खबरों के लिए देखते रहिए, न्यूज एन न्यूज देखिए सिर्फ हकीकत,